बात करेंगे भारत के शिर महावले शिरा की इंपेक्ट रेस्लिंग में वापसी को लेकर और मैं आपको बताऊंगा कि आखिर क्यों देशी हिट स्कॉाड ने अटेक किया टीजेपी, फलाबा और डागा पर तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों जैसा कि आज के इंपेक्ट रेस्लिंग के एपिसोड में हमें डागा और टीजेपी के बीच में एक बढ़िया सिंगल स्मैच देखने को मिला, दोनों ही काफी अच्छे हाइफ लाइर रेसलर्स हैं, जिसकी मज़े से मैच काफी शानदार था दोनों ही रेसलर्स की तरव से इस मैच में एक से एक शानदर मूव्स लगाए गए लेकिन आखिर में जीत होती है टीजेपी की जहां वो डागा को टैप आउट करवाकर सब्मिशन से इस मैच में जीत हासिल करते हैं, मैच के बाद में फला बा वहाँ पर आते हैं और वो अ के हारे थे मैच वो आते हैं रिंग के अंदर और बचाते हैं टीजेपी और फला बा को रोहित राजो रात सिंग से जिसके बाद में वहां महाबली शिरा आते हैं और फिर डागा को एक टगडा चौक फ्लेम लगा कर अपनी वापसी का आगास करते हैं तो दोस्तों चलिए बात करते हैं कि आखिर क्यों देशी हिट स्कौड ने फला बार टीजेपी और डागा पर इस तरह से अटाक किया तो दोस्तों अगले वीक के इंपेक्ट रिसलिंग के एक्स्पलोजन के शो में हमें इन दोनों ही टीमों के बीच में एक सिक्स मैन टेग टीम मैच देखने को मिलने वाला है जो कि काफी जादा तगड़ा होगा और इसी के साथ में यहाँ पर महाबली शिरा की वापसी का दूसरा कारण ये है कि इंपेक्ट रिसलिंग का हाट टुखिल पेपर व्यू जो की 12 जनवरी 2020 को होना है वहाँ पर भी महाबली शिरा का एक बड़ा मैच सेट ह होने वाला है पहले से ही इस पेपर व्यू के लिए काफी सारे अच्छे-च्छे मैच सेट हो चुके हैं जिससे पता लगता है कि इंपेक्ट रिसलिंग का ये पेपर व्यू भी हर एक पेपर व्यू की तरह काफी जादा शांदार होगा दोस्तों अगर आप महाबली शिरा क के रिटर्न का ये वीडियो देखना चाहते हैं तो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है वहाँ से जाकर आप इस वीडियो को पूरा देख पाएंगे तो दोस्तों आज की वीडियो में था इतना ही अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट और शेयर क करें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें बिलीव इन गॉड एंड ठेंक्स पर वार्ट सेंग